हेलो गाइस, तो welcome you all again to the next lecture of C programming series, जहां पर आज हम लोग बात करने वाले हैं Switch Case Statement के बारे में। जो सीक्वेंस अभी हमारे टॉपिक की चल रही है वो कंडीशनल स्टेटमेंट्स को लेके चल रही है ना। हम लोगों ने सिंपल इफ की बात की, इफ एल्स स्टेटमेंट हमने देखा, मल्टीपल इफ एल्स स्टेटमेंट हमने देखा, गो टू स्टेटमेंट बीच में कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था कि how we use go to statement with the if statement, go to का क्या यूज है ये हम लोगों ने देखा था। अब हम आते हैं सी की नेक्स्ट टॉपिक पे, that is what switch case statement. ये switch case statement actually jumping statement की कैटेगरी में ही आता है, सॉरी कंडीशनल स्टेटमेंट की कैटेगरी में ये टॉपिक है, लेकिन एक्चुअली इसको सी में जंपिंग स्टेटमेंट भी कहते हैं। It is also called jumping statement. Now what is the meaning of this jumping statement, ठीक, और इसके क्या लिमिटेशंस हैं Switch Case के, जंपिंग स्टेटमेंट क्यों बोलते हैं इसको, तो चलिए सारी बातें हम करते हैं Switch Case Statement के साथ में। लेकिन उसके पहले रूल नंबर वन समझ में आ गया, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाना है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बोला है इंटरव्यू रूम, इंटरव्यू क्लियर की जवाबदारी मेरी है और वीडियो को शेयर करने की जवाबदारी आपकी है। ठीक है, चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे जंपिंग स्टेटमेंट या Switch Case Statement क्या होती है। बहुत ध्यान से समझना, बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है और देखते हैं हम कैसे हम Switch Case को यूज करेंगे। एक्चुअली Switch Case का सिंटेक्स क्या है आप समझना। स्विच में ये हम लिखते हैं स्विच और यहां पर हम लिखते हैं कुछ वैल्यू, मतलब स्विच में हमेशा लिखी जाती है कोई ना कोई वैल्यू, और स्विच का फिर होता है करली ब्रैकेट, है ना, स्विच में हम लगाते हैं करली ब्रैकेट और यहां हम लिखते हैं केस, ठीक, केस, केस, और ये केस किसके अकॉर्डिंग, इस वैल्यू के अकॉर्डिंग, ठीक, मतलब केस हमें लिखना है वैल्यू के अकॉर्डिंग। केस के नंबर होते हैं, ये केस वन, ये केस टू, और ये वन टू कोई फिक्स नहीं है। Again I am telling you, case हमेशा एग्जीक्यूशन करता है वैल्यू पे, value one, value two, case, value three, और ये कॉलन, ये कॉलन, ये कॉलन, और यहां पर हम लिखते हैं स्टेटमेंट, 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 स्टेटमेंट। मतलब कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि हम स्विच को एक वैल्यू देते हैं और उस वैल्यू के अकॉर्डिंग मल्टीपल केस लिखते हैं। ये वैल्यू ये है तो ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, अगर ये वैल्यू ये है तो ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी, अगर वैल्यू ये है तो it will execute this one. लेकिन लास्ट में हम एक स्टेटमेंट और लिखते हैं, default, default, default statement. Default का मतलब ये है if your switch not find the relevant case, आपने एक वैल्यू दी है पर अगर स्विच को उसका रिलेवेंट केस नहीं मिला, if switch is not find the relevant case then it executes the default statement. फिर वो डिफॉल्ट को एग्जीक्यूट करेगा और ये स्विच का करली ब्रैकेट हम यहाँ पे क्लोज कर देते हैं।
कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? अब देखो इसको लेके अगर हम एक कोड एग्जीक्यूशन देखें तो शायद आप लोगों को बेटरली समझ में आएगा, क्योंकि इसमें भी हम एक चीज और यूज करने वाले हैं, ब्रेक स्टेटमेंट को बात करते हैं, where we use break statement in switch case, वो भी डिस्कस करते हैं हम, ठीक। लेकिन यूज क्या है ब्रेक का पहले वो तो समझें। तो आप देखो सबसे पहले हमने हेडर फाइल इंक्लूड की, हैश इंक्लूड, ओके। अब यदि मान लो मैंने आपसे बोला कि काम करते हैं अपन सेम वही प्रोग्राम बनाते हैं, कौन सा, one to ten, one to five number वाला, है ना। ये प्रोग्राम से Switch Case को ज़्यादा बेटरली हम समझ पाएंगे कि मुझे यूजर से एक नंबर एंटर करना है और प्रिंट करना है वन टू फाइव, मतलब उस नंबर का वर्ड फॉर्मेट, ओके। तो हमने यूजर से एक नंबर लिया, एक ही प्रोग्राम को अलग-अलग तरीके से बनाना सीख रहे हैं हम यहाँ पे, ओके। यूजिंग Switch Case हम एक वर्ड फॉर्मेट कैसे प्रिंट करेंगे, enter a number, scanf percentage d comma m percent of n. अब आपके पास एन में एक नंबर है और आपको उसका वर्ड फॉर्मेट प्रिंट करना है यूजिंग Switch Case. तो आप देखो क्या किया हमने, यहां लिखा स्विच स्मॉल में और यहां लिख दिया मैंने n, there is a value. अब आपको एन की किस किस वैल्यू पे आउटपुट प्रिंट करना है ये ध्यान रखना, सीक्वेंस वन टू थ्री फोर कोई फिक्स नहीं है, मतलब आप वन टू थ्री फोर ही लिखोगे, it is not compulsory. ये डिपेंड करता है कि आप एन की किस वैल्यू पे कोड एग्जीक्यूशन कर रहे हैं। तो जैसे मैंने लिखा केस स्पेस वन, स्पेस जरूर देना, ये केस is a keyword है ना, ये केस अलग कलर में शो होगा एडिटर के अकॉर्डिंग, ये कीवर्ड है। तो केस वन कॉलन, मतलब मैंने ये बोला केस वन, समझाता हूं चलो अभी, और यहां लिख दिया प्रिंटफ वन, ठीक ठीक इसके नीचे हमने लिखा case two printf T W O, ठीक है, case three printf T H R double E, ठीक है, case four printf F O U R, concept समझना, okay. And at the end case five printf F I V E, ठीक। अभी डिफॉल्ट नहीं लिख रहा हूं, कॉन्सेप्ट सुनना, अभी समझते हैं। अभी तो बहुत सारी चीजें इसमें चेंज करेंगे हम। अभी पहले देखो आप, ये मैंने इस एन के पांच केस लिख दिए, लेकिन जैसा मैंने बोला ना ये वन टू थ्री फोर कोई सीक्वेंस नहीं है, दैट में भी hundred, two hundred, three hundred, four hundred, वो डिपेंड करता है कि आप एन की किस किस वैल्यू पे कोड एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, ओके। अब अगर मान लो मैंने एन की वैल्यू दी थ्री, अगर एन की वैल्यू थ्री है तो आपका प्रोग्राम क्या करेगा, why it is called jumping statement. सुनना, ये स्विच का इस स्मॉल लिखना, अगर वो दूर से आपको कैपिटल दिख रहा है so don't consider it capital.
ये एन की वैल्यू <clears throat> मैंने दी है थ्री ओके अगर ये थ्री है तो आपका प्रोग्राम क्या करेगा? सीधे स्विच स्विच का मतलब क्या होता है? जंप सीधे स्विच करेगा केस थ्री पे और प्रिंट कर देगा टी एच आर डबल ई मतलब कॉन्सेप्ट सुनना। ओके अगर मैंने एन की वैल्यू दी फोर प्रोग्राम सीधे जंप करके आएगा फोर पे प्रिंट कर देगा एफ़ ओ यू आर ये कॉन्सेप्ट है Switch Case का कि आप जो भी वैल्यू देते हैं प्रोग्राम उस वैल्यू के अकॉर्डिंग सीधे केस पे जाके उस केस को एग्जीक्यूट करता है जो हमने उस स्विच के रिलेवेंट लिखा हुआ है। राइट लेकिन इस केस में देखो, यदि मान लो मैंने एन की वैल्यू दी है नाइन तो नाइन तो कोई केस ही नहीं है ना। तो मेरे हिसाब से वन टू फाइव के अलावा जो भी है वो सब इनवैलिड है। तो ऐसे मल्टीपल केस थोड़ी ना लिखेंगे सिक्स के लिए इनवैलिड सेवन के लिए इनवैलिड जब स्विच को अपना रिलेवेंट केस मिलता है तो वो केस को एग्जीक्यूट करता है। पर अगर केस नहीं मिला तो लास्ट में हम क्या लिखते हैं? Default statement. At the end we are going to write default statement और डिफॉल्ट में हमने क्या लिख दिया? Printf invalid invalid number printf invalid number ठीक तो अब अगर मैं इस कोड को एग्जीक्यूट करूँगा तो मुझे आउटपुट अगर मैंने टू दिया तो ये मिलेगा मुझे टू लेकिन ऐसा नहीं होगा। अब ध्यान से सुनना क्या होगा? इनवैलिड नंबर कब होगा? जब आप सपोज़ अगर मैंने नंबर दिया नाइन तो मुझे आउटपुट मिलेगा invalid number that is true लेकिन अगर मैंने टू दिया if I enter the value two तो मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मुझे आउटपुट क्या मिलना चाहिए? अगर मैंने वैल्यू टू दी है तो मुझे आउटपुट क्या मिलना चाहिए? मुझे आउटपुट मिलना चाहिए टी डब्ल्यू राइट लेकिन अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो आप देखना, इतना अगर आप लिख के रन करोगे so you will get the output अगर आपने टू दिया two three four five invalid number यदि मैंने फोर दिया I get the output four five invalid number यदि मैंने वन दिया one two three four five invalid number तो क्वेश्चन ऐसे, ये जंप तो सही कर रहा है, लेकिन जिस स्टेटमेंट को आपने लिखा है उसके बाद की स्टेटमेंट को भी प्रिंट कर रहा है। उसका रीजन ये है कि जब आपने बोला एन थ्री तो आपने क्या बोला? Switch on case number three तो वो सीधे स्विच करके केस थ्री पे गया, इसको प्रिंट किया, राइट। लेकिन अब आपने ये बोला क्या यहाँ से जंप करके स्विच से बाहर निकलो? नहीं बोला आपने। ये स्विच का करली ब्रैकेट है और ये गेट सी एच है। अब आप देखो इसको समझना, सपोज करो ये स्विच का एंट्री गेट है और ये एग्जिट गेट है। अब आपने एंट्री गेट पे बोला जंप करो केस थ्री पे, वो सीधे केस थ्री पे आया। लेकिन जब आपने केस थ्री को उसने एग्जीक्यूट कर दिया तो अब उसको एग्जिट गेट से बाहर जाना है ना, लेकिन वो सबसे मिलता हुआ जाएगा, तो वो थ्री के बाद की हर स्टेटमेंट को प्रिंट कर रहा है प्रोग्राम। तो यहाँ मुझे क्या बोलना है उसको, बॉस जिस केस पे आए हैं आप, समझ में आ रहा है? जिस केस पे आप हैं उस केस को एग्जीक्यूट करो और बाहर निकलो, मतलब उस स्टेटमेंट से सीधे आपको बाहर आना है। आपने केस वन लिखा, टू लिखा, थ्री लिखा और लास्ट वाला जो स्टेटमेंट है ना, मान लो इसको मैं थोड़ा सा इधर लिख देता हूं so that you can understand. ये स्विच का करली ब्रैकेट क्लोज और ये गेट सी एच, ठीक है। ये डिफॉल्ट भी हम इधर लिख देते हैं, अगर आपको नहीं दिख रहा है so I can just write printf invalid, invalid number, ठीक है। और ये स्विच का करली ब्रैकेट क्लोज, ये कौन सा, ये हमने लिख दिया डिफॉल्ट और डिफॉल्ट पे हमने लिख दिया प्रिंटफ इनवैलिड, इनवैलिड, ठीक। एंड then switch का curly bracket close and get C H. तो जो मैंने अभी आपको बोला ना कि ये अब अगर आप चाहते हैं कि स्विच पर्टिकुलर केस को एग्जीक्यूट करे और वहीं से सीधे जंप करके स्विच से बाहर आ जाए, ये स्विच का एंट्री गेट है या एग्जिट गेट है, तो हर केस के बाद सेमीकॉलन के बाद मुझे क्या लिखना पड़ेगा, break, break, break. After semicolon हम क्या लिखेंगे, ब्रेक स्टेटमेंट, ब्रेक। अब आप देखो लास्ट वाले में ब्रेक लिखना कंपलसरी नहीं है, there is no need to use break statement at the end. Reason is that अगर आपने मान लो एन की वैल्यू दी टेन, तो स्विच सीधे डिफॉल्ट पे आएगा और डिफॉल्ट पे आके वैसे भी वो प्रिंट कर रहा है इनवैलिड नंबर, तो there is no need to use break statement here. Invalid number के बाद तो वैसे भी बाहर ही निकल रहा है ना, वो, वो इनवैलिड प्रिंट करेगा और बाहर आ जाएगा, तो आपको ब्रेक लिखना ही नहीं है। लेकिन अब क्या होगा, यदि आपने थ्री दिया तो आप देखो वो स्विच की से सीधे केस थ्री पे गया, हालांकि वो केस थ्री पे सीधे नहीं जाता, वो कंपेरिजन तो सबको करता है पर केस थ्री पे रुक जाएगा। ओके, तो सीधे केस थ्री पे आया, क्या प्रिंट करा उसने, T H R double E, और अगली स्टेटमेंट क्या मिली, ब्रेक। ब्रेक सीधे स्विच को बाहर कर देगी एंड गेट सी एच। तो आप समझना ये जो ब्रेक है इसको एक्चुअली बोलते हैं ट्रांसफर स्टेटमेंट या इसको बोलते हैं एग्जिट स्टेटमेंट। ओके, मतलब there are multiple ways to stop the, uh, program और you can say that code execution, right. तो ब्रेक उसमें से एक है और ब्रेक को सी में केवल दो ही कॉन्सेप्ट के साथ यूज किया जाता है, एक Switch Case और एक लूप, जो हम आगे पढ़ेंगे। इसके अलावा ब्रेक अगर आपने कहीं भी लिखा so that is an invalid statement. Statement ध्यान से सुनना, break is only allowed to use with switch case and loop.
स्विच और लूप के साथ ही यूज होती है केवल break statement. Break only use with switch and loop. Switch के साथ मैंने आपको ये यूज बताया, लूप के साथ हम आगे देखेंगे। लेकिन इसके अलावा अगर आपने कहीं भी ब्रेक स्टेटमेंट को यूज किया है so that is invalid statement, remember this thing, ध्यान रखना ये इनवैलिड रहेगी। ओके, तो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है आपको Switch Case किस तरीके से कोड एग्जीक्यूशन कर रहा है? क्लियर है how the Switch Case is execute? Switch Case का मीनिंग क्या है ये समझ में आया कि स्विच को हम एक वैल्यू देंगे and there is a multiple case of this value, उस केस के मल्टीपल केस होंगे and then according your program will execute. तो I hope you guys can understand this Switch Case concept. इससे रिलेटेड प्रोग्राम जो हैं वो हम प्रोग्रामिंग सीधे सिस्टम पे देखेंगे। मैं आपको बताऊंगा which type of program we are going to write using Switch Case statement. There are lot of different different types of program जो हम Switch Case को यूज करके लिखेंगे। ठीक है, तो I hope you guys can understand, समझ में आया होगा आपको Switch Case का कॉन्सेप्ट। इसमें कुछ और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट हैं जो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। बट अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन बटन पे क्लिक करिए। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में फिर एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you.